सभी किसान भाईयों को प्यार भान नमश्कार आज हम जानेंगे हमारे दूसरे प्रोड़क्ट उपजवर्धन के बारे में उसके पहले मैं आपको बता दू सम्रित्रमिट्टी संपर्न किसान राइसिंग भारत बायोकेर प्राविट रिमिटेड का यहां लक्ष है और जैसे कि हमने पहले वीडियो में जाना था इस महाल लक्ष को पाने के तू हमने कुछ बहतरीन प्रोड़क्ट संपर्बाण किया है आज हम जानेंगे उन में से एक बहतरीन सोईल कंडिशना जिसका नाम है उपज वर्धन जैसे ही इसका नाम है वैसा इसका काम है यहां उपच की बद्धी करता है किसान के जिंदगी में खुश्याली लाने के लिए यहां बड़ा कारगर साबित हुआ है और बीते 6-7 सालों में हमने इसका लगभग भारत के सभी राज्जों में प्रयोग किया है और इसके है कि सबसे बड़ा प्रॉब्लम अगर कुछ है अकाल के बावजूद तो वो है मिट्टी का बंजर कोते जारा है हमारे अज्ञान सुरूप हमने जरूरत से ज्यादा केमिकल पेस्टिसाइट्स डाले केमिकल हर्भीसाइट्स डाले तथा मिट्टी का प्येच चेक किये बिन उसकी जरूरत चेक किये बिना हमने बेहिसाब मात्रा में यूलिया डीएटी पोटाश तथा बाकी केमिकल पर्टिलाइजर्स हम मिट्टी में डाल देगा है कुछ केमिकल हर्भीसाइट्स तथा केमिकल पेस्टिसाइट्स के प्रणाम सुरूप जो मिट्टी में जैव परि कि वजह से एक शार उपर आ गए जूरिया डीएटी पोटाश मिट्टी में गुल्ले की क्षमता खतम हो गई मिट्टी की उस वजह से हमारी मिट्टी पत्थ्रीली बंजल और पानी का निकास उसके अंदर से ना होने वाली हो गई पीच बगड़ गया एक तो एसईटी बढ़ गई या फिर सलीनीटी बढ़ गई जिस वजह से मिट्टी का ताकमान भी बैलेस नहीं रहा यह सारी समस्याओं के वजह से जो केचुअ हमारे खेट में रहता था वो केचुआ भी हमारे खेट में नहीं गता और यह बड़ी गंभीर समस्या है, हमने इस समस्या के उपर ध्यान दिया और हमने कोशिश की कि कुछ एक ऐसा प्रोड़क्ट विकसित किया जाए, जिसमें न्यूट्रियंट्स की भरमार हो, यूमस की भरमार हो, जिस वज़य से ओर्गेनिक तत्व मिट्टी के अंदर पढ़ जिसके वज़य से जो यूरियाट येपी प्रोटाश सालों से जैसे के वैसे पढ़ा हुआ है, तथा मिट्टी को हमने बंजर पत्रीली बना दिया है, उसका इलाज हो, तो जानते है उपजवर्धन क्या है, उपजवर्धन के अंदर यूमिक असिड, फुल्विक असिड, लियोनाडाइट तथा ग्रोथ न्यूक्रियेट्स, विटामिन्स, मिन्डरल्स और एमिनो असिड की भर्मार है, इसके अंदर जो यूमिक असिड है, यह 100% ऑर्गेनिक है, जिस वज़ए से मिट्टी में यूमस की भर्मार हो जाती है, और इस यूमस को अकरशित होते हुए गेन्चुए भी अपने खेत के अंदर आ सकते हैं, साथ ही साथ हमने मिट्टी का pH अगर बैलेंस करना है, तो carbon to nitrogen ratio 24 as to 1 होना चाहिए, जिसमें अगर अपने यूमस की मातरा मिट्टी में बढ़ा दिये, तो वो मिट्टी का बंद पढ़ा हुआ इंजिन फिर से स्कार्ट हो जाता है, और मिट्टी में carbon to nitrogen ratio बैलेंस होने जो मैंने अनुपाद बताया उस दिशा में चल पढ़ता है, जिस वज़ए से क्या होता है, हमारी मिट्टी में हवा की आवाजा ही बढ़ती है, क्योंकि केचुए उपर निच्चे करते जाते हैं, वो खाते जाते हैं, मल की खेला भी अच्छे से बन पाती है, हवा की आवाज ही होना, मिट्टी भुरुकुरी होना यह अपने आप में बहुत अच्छा बहुत अच्छी चीज़ है, जिस वज़ए से जल लिकास अच्छे तरह से होता है, खेट उपर नीचे अच्छे से होता है, मिट्टी सूरज के जोशनी अंदर तक जाती है और जिस वज़े से खेट में फकूंदी वाली बीमारिय लगवक ना के बराबर पोचाती है। आपको बता दू के सुक्ष्मल जिवानु जब बढ़ते हैं तब ये यूरिया डियेपी पुटाश को विगटित करते हैं और पोधर को जिस आवशक्ता में चाहिए जड़ों के मांद्यम में उसी सोरूप में यर्ग पोधों को देते हैं। जिसके परिणाम सोरूप बोधों का संतुलित और अच्छा विकास होने में मदद होती है। मैं आपको बता दू के उपजवर्दन के इस्तमाल से उपर बताये गए लगवक सभी चीजे होने वाली है। यह एक बहतरीन और्गेनिक प्रोड़क्ट है और जहां पे भी हमने इसका उपयोग किया है। कोई भी फसल हो इस दुनिया में उगाई जाने वाली कोई भी फसल के अंदर आप इसका इसका इस्तमाल कर सकते हो। उपजवरदन का फाइदा फार्मर को जरूर हुआ है। फिर वो ही माचल प्रदेश से हो या औरिसा से हो पंजाब से हो या महाराष्ट्र से हो सभी को उपजवर्दन का अच्छा रिजल्ट मिला हुआ है अब हम जानेंगे उपजवर्दन कैसे और कब इस्तेमाल करना है पहले हम जानेंगे उपजवर्दन का इस्तमाल करना है तो देखिए बहुत आसान है उपजवर्दन का इस्तमाल आप खेत तयार करते समय आप इसका उपयोग कर सकते हो 20-40 किलो यूरिया के साथ आधा किलो उपजवर्दन आप मिक्स करके खेत में छीट सकते हो अगर आप यूरिया का इस्तमाल नहीं करते हैं तो आप 40-80 किलो नीम की खली सूखी खली उसके अंदर आप मिक्स करके उपजवर्दन खेत में छीट सकते हो अगर वो भी आप इस्तमाल नहीं कर सकते तो खेत की ही सुखी हुई मिट्टी 20 किलो आप लेते हुए उपजवर्दन आदा किलो इसके अंदर मिक्स करना है और आप पूरी खेत में इसको छीट सकते हो इसके बाद में दूसरी बार उपजवर्दन का इस्तमाल कब करना है जब हमारे खेत में फूलो का लगना शुरुवात हो रहा हो कोई भी फसल हो जब फूलो की अवस्था में पौधा आ जाए तब हमें और आधा किलो पजवर्दन एक तो पानी में बहा के हम दे सकते है या फिर ड्रेंचिंग कर सकते है या फिर मिट्टी में ही मिक्स करके फि वियां होता है उपजवर्दन के इस्तमाल से होने वाले फाइदे कुछ इस प्रकान है इसके उपयोग से हमें उपज में वृद्धी मिलती है जडों की शुंखलाओं की वृद्धी होती है कम पाली में भी फसल जीवित रहती है अच्छे रहती है जादा से जादा फूल आ के benefits मैं आशा करता हूँ आपको पसंद आया होगा हमारा product जो के बहतरी product है जिसका नाम है उपजवर्दन